Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Choice International की ओर से जून क्वार्टर के फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड, स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। क्वार्टर एंडेड और का जो कि आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे, लैक्स में नंबर्स है। इनकम 205.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 216.4 करोड़ का, जून 23 क्वार्टर में 139.2 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 162.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 161.2 करोड़ का, जून 23 क्वार्टर में 109.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस में इंक्रीज किया जबकि इनकम में डाउन था, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंस इंक्रीज किया। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 43.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 55 करोड़ का, जून 23 क्वार्टर में 29.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 32 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 39.3 करोड़ का और जून 23 क्वार्टर में 21.2 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 1.59 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट आया अगर देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट दोनों में डाउन है, बट ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। Segment wise broking services, advisory services, NBFC services, unallocated, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2.8 करोड़ का और जून 23 क्वार्टर में 3.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 3.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2.8 करोड़ का और जून 23 क्वार्टर में 2.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 3.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3 लैक्स का और जून 23 क्वार्टर में 71 लैक्स का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 2.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 4 लैक्स का और जून 23 क्वार्टर में 54 लैक्स का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 0.15 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का देखिए कंसोलिडेटेड में एवरेज है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर का इनकम प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन स्टैंडअलोन में वहीं इंक्रीज किया। लेकिन गाइस कंपनी का मेनली हम लोग कवर करेंगे कंसोलिडेटेड को, क्योंकि इसके बहुत सारे सब्सिडरीज है और अभी स्टेप डाउन सब्सिडरीज यहाँ पे आप देख सकते हैं, बहुत सारे स्टेप डाउन सब्सिडरीज है जो कि नेम ऑफ द एंटिटी वगैरह आप देख सकते हैं गाइस। मतलब कि ओवरऑल अगर देखा है तो सब्सिडरीज बहुत सारा होने की वजह से गाइस इसको कंसोलिडेटेड कवर ही करेंगे, जो कि एवरेज रिजल्ट पेश किया। और रिजल्ट इसका आया 540 में। रिजल्ट आते ही गाइस three hundred seventy eight sorry three hundred eighty seven rupees पे कंपनी का शेयर क्लोज किया, 0.44% का प्रॉफिट दिया है। 5 डे में 0.8% का लॉस है, 1 मंथ में 3.8% का प्रॉफिट है और 6 मंथ में 44% का प्रॉफिट ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई जा चुका है। कुछ टाइम पहले मतलब आज ही के दिन कंपनी जो है मतलब 15 जुलाई को कंपनी एक सपोर्ट लिया था 381 रुपीज़ का, लेकिन उसके बाद फिर ये वापस अच्छी ग्रोथ किया और कॉन्स्टेंटली ग्रोथ किया। लंबे टाइम से ग्रोथ करने के बाद एक सपोर्ट लिया, लेकिन अब यहाँ से गाइस वापस से कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट बहुत बुरी तरह से गिरावट आई है। तो अगर कल के दिन निगेटिव ओपन होता है गाइस तो आप इसमें वेट कर सकते हैं, आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। अगर पॉजिटिव ओपन होता है तो आप होल्ड कंटिन्यू कर सकते हैं, या फिर आप इसको एंट्री करने के लिए गाइस थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, करेक्शन लेने के लिए, करेक्शन लेने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। थ्री हंड्रेड थर्टी के आसपास जब इसके शेयर आएंगे तब आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.